सभी दोस्तों को नमस्कार, जयहिंद। मैं नरेश सिंह आप सभी का YouTube channel Preparation of Teaching NTA NET में स्वागत करता हूँ। दोस्तों आज के वीडियो में हम हेड कांस्टेबल LDCE के एक प्रैक्टिस सेट पे बात करेंगे जो कि हिंदी से होगा। दोस्तों मेरा कहने का मतलब ये है, आपका जो एग्ज़ाम होगा 160 क्वेश्चन का होगा, जिसमें से आपका 70 क्वेश्चन प्रोफेशनल से आएंगे, 60 क्वेश्चन आपके जीके रीजनिंग और मैथ से आएंगे और आपके जो है 20 क्वेश्चन आपकी लैंग्वेज से आएंगे। तो दोस्तों आपको प्रैक्टिस करनी है। मैंने लगभग सभी जितना भी आपका सिलेबस है, चाहे आपका प्रोफेशनल वाला हो, रीजनिंग वाला छो अब छोड़ के और मैथ वाला लगभग डाल दिया है। और अभी मैं कुछ बचे हैं अभी जो आप जैसे आज मेरे को किसी जवान ने याद दिलाया कि जो दंगा के समय फार्म यूज होते हैं उनके बारे में बताएं, तो उसके बारे में बता देंगे। आप इस तरह करके मेरे को बताएं, क्योंकि अब मैं बार बार एक ही चीज़ पे वीडियो बनाऊँ मेरे को वो भी अच्छा नहीं लगता। जैसे मैंने एक्ट रूल का एक ही, हालांकि कुछ एक्ट रूल्स जो हैं उनको अलग भी पढ़ाना पड़ेगा, मैंने एक ही वीडियो में पढ़ा दिया है क्योंकि थोड़ा उनको डायरेक्ट आपको ब्रीफ से बताना पड़ेगा। क्योंकि मैं देख रहा हूँ क्वेश्चन जो है, जैसे मान लिया सेक्शन 9 से सेक्शन 10 से आ रहे हैं, और जब तक आप उनको नहीं समझेंगे या सेक्शन 10 में पूछ लिया जाए या 9 में किस में डी होता है, किस धारा के किस धारा के पैरा में अगर अनुशासनहीनता होती है तो डी होता है, किस में सीवाई होता है, इस तरह के क्वेश्चन भी एक दो आता है। थोड़ा सा हार्ड माना जाता है, लेकिन इनको भी मैं आपको ब्रीफ में बताऊंगा। और साथ ही साथ फार्म के बारे में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि जो है सीआरपी की टोली अगर किसी दंगे को तितर बितर करने के लिए जाती है तो उस समय जो है किस फार्म पे जो है वहाँ पर उपस्थित मजिस्ट्रेट से साइन कराए जाते हैं, तो इसके बारे में भी एक वीडियो बनाएंगे। तो दोस्तों आज का जो वीडियो है आपका प्रैक्टिस सेट के तौर पर ये हिंदी के हिंदी का प्रैक्टिस सेट है और आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होगा। आप हिंदी वाले जो है, मैं इंग्लिश का नहीं करा पाया हूँ और इंग्लिश में भी ज़्यादा मैं देखा हूँ इतना हार्ड नहीं आता, लेकिन हिंदी वाले भी ग्रामर ही आता है आपका, चाहे आपके संधि हो, चाहे आपके अलंकार हों, चाहे आपके समास हों, चाहे आपके तत्सम हों, चाहे आपके रस हों, चाहे आपके भाव हों, और यही या हाँ उनसे भी आता है आपके वाक्य के प्रकार, जो वाक्य हैं जैसे 3-4 वाक्य दे दिए जाएंगे उसमें मिश्रित, जैसे वाक्य 3 प्रकार के हैं आपके, सिंपल वाक्य हो गया, संयुक्त वाक्य हो गया, मिश्रित वाक्य हो गया, इनसे भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो उस पर वीडियो नहीं बनाया हूँ दोस्तों, उस पर भी आपको वीडियो बना दी जाएगी। तो दोस्तों चलते हैं आज के प्रैक्टिस सेट पे। सबसे पहला प्रश्न है संज्ञा क्या है। दोस्तों बहुत आसान क्वेश्चन आते हैं, लेकिन आपको पता होना चाहिए संज्ञा क्या होता है। किसी भी स्थान, व्यक्ति, वस्तु आदि का नाम बताने वाले शब्द को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के उदाहरण बताएं, जैसे संज्ञा के उदाहरण संज्ञा के उदाहरण राम हो गया, भारत, हिमालय, गंगा, मेज, कुर्सी, बिस्तर, चादर, शेर, भालू, सांप, बिच्छू आदि जो भी नाम है आपका, प्लेट हो गया, केला हो गया, आम हो गया, फल, जो भी जिसका नाम है वो उसकी संज्ञा है या उसी संज्ञा के नाम से उसको पुकारा जाता है। संज्ञा के कितने भेद हैं दोस्तों? तो संज्ञा के 5 भेद हैं। संज्ञा प्रश्न नंबर चौथा है, संज्ञा के भेद कौन कौन से हैं? तो संज्ञा के जो है पांच भेद हैं। एक व्यक्तिवाचक जो व्यक्ति को इंडिकेट करता है, जातिवाचक जो एक समूह, वो समूह नहीं एक जाति कहना मतलब जैसे बकरी हो गया एक जाति हो गया, भेड़िया हो गया एक जाति हो गया, जैसे बिच्छू एक जाति में आ गए हैं, या कोई भी एक जैसे कोई एक जाति एक ही जो है वो जो एक जाति होंगे। समूहवाचक जो समूह, जैसे मान लिया क्लास हो गया आपका, आपका सेना की टुकड़ी हो गया, वह जातिवाचक जैसे कंपनी हो गया, वो एक समूह हो गया। और द्रव्यवाचक, जैसे द्रव्यवाचक में आपको पता होगा जैसे हिमालय, लोहा, पानी, ये सब द्रव्य। भाववाचक, भाववाचक में वो आते हैं जो भावनाओं से प्रेरित होते हैं। प्रश्न नंबर पाँच है, संज्ञा के भेद कौन कौन से हैं, उदाहरण सहित बताएं। तो व्यक्तिवाचक संज्ञा में जो राम जैसे भरत, सूर्य आदि। जातिवाचक में जैसे बकरी, पहाड़, कंप्यूटर। अच्छा, इसमें प्रश्न भी आ गया। प्रश्न नंबर तीन है, समूहवाचक जो है क्लास हो गया, जैसे बारात हो गया, भीड़ हो गया, झुंड, ये सब जो समूहवाचक है। द्रव्यवाचक में पानी हो गया, लोहा हो गया, मिट्टी हो गया, आपका खदान उर्वरक हो गया। भाववाचक में जैसे ममता, जो एक भाव की तरह बढ़ती है, ममता हो गई, बुढ़ापा हो गया आदि। अब आता है नेक्स्ट सर्वनाम। संज्ञा का ही दूसरा नाम सर्वनाम है, यानी कि संज्ञा की जगह जब हम कोई शब्द यूज करते हैं तो उसको दोस्तों सर्वनाम कहते हैं। जैसे मान लिया मेरा नाम नरेश सिंह है, बार बार मेरे को जो मेरा दोस्त बन जाता है, मेरा रिलेशन में आ जाता है, मेरे साथ नाम नहीं लेगा, वो मेरी को आप भी बोल सकता है। जैसे मान लिया ज़्यादा क्लोज है आप, जो थोड़ा रिस्पेक्ट करेंगे तो आप बोलेंगे, जो मान लिया बिल्कुल क्लोज हो जाते हैं तो तुम तो आप पे आ जाते हैं, या कहना मतलब वो नाम की जगह जो दूसरा शब्द यूज होता है उसको सर्वनाम कहते हैं। तो सर्वनाम क्या है? सर्वनाम के बदले वो सॉरी संज्ञा के बदले आने वाले शब्द को सर्वनाम कहते हैं। संज्ञा की पुनरावृत्ति न करने के लिए सर्वनाम का प्रयोग किया जाता है। उदाहरण में, में जैसे तुम, आप, वह, वे आदि। प्रश्न नंबर सात, सर्वनाम सार्थक शब्दों के कितने भेद हैं? तो सर्वनाम सार्थक शब्दों के आठ भेदों में से एक भेद है। सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं? तो सर्वनाम दोस्तों छह प्रकार के होते हैं। सर्वनाम में कौन कौन से प्रकार हैं? प्रश्न नंबर नौ है। तो दोस्तों सर्वनाम के जो छह प्रकार हैं वो भेद हैं। पुरुषवाचक या जिसको व्यक्तिवाचक भी बोला जाता है। दूसरा है निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम। तीसरा है संबंधवाचक सर्वनाम, चौथा है प्रश्नवाचक सर्वनाम और छठा और लास्ट है निजवाचक सर्वनाम। दोस्तों इनसे क्वेश्चन जो आता है आपको मैं बताऊं, आपको एक पैराग्राफ दे दिया जाएगा, उसमें चार आपको पैरा नहीं एक वाक्य के तौर पर दे दिया जाएगा और आपसे पूछा जाएगा इसमें कौन सा सर्वनाम है। तो आप आराम से अगर पढ़े हैं तो आराम से बता सकते हैं कि पुरुषवाचक है, निश्चयवाचक है, अनिश्चय है, प्रश्नवाचक है। प्रश्नवाचक में तो सबसे सिंपल है, उसमें क्या, क्यों आदि लगा रहता है या प्रश्न चिन्ह लगा रहेगा। निजवाचक में जो कुछ अपने जो निजी के लिए होते हैं। प्रश्न नंबर दस पे चलते हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम कौन सा होता है? पुरुषवाचक सर्वनाम जिस सर्वनाम का प्रयोग वक्ता या लेखक द्वारा स्वयं अपने लिए अथवा किसी अन्य के लिए किया जाता तो वह पुरुषवाचक व्यक्तिवाचक सर्वनाम कहलाता है। पुरुषवाचक व्यक्तिवाचक सर्वनाम तीन प्रकार के होते हैं। सबसे पहला कौन सा होता है? उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम। जिस सर्वनाम का प्रयोग बोलने वाला स्वयं के लिए करता है उसे उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम कहा जाता है। जैसे मैं, हम, या जो एक ग्रुप में हो बोले हम, मुझे, हमारा आदि। अब मध्य पुरुषवाचक सर्वनाम क्या है? जिस सर्वनाम का प्रयोग बोलने वाला श्रोता के लिए करे उसे मध्य पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे तुम, तुम, मुझे, तुझे, तुम्हारा आदि। अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम, तो दोस्तों जिस सर्वनाम का प्रयोग बोलने वाला श्रोता के अतिरिक्त किसी अन्य व्यक्ति के लिए या पुरुष के लिए करे उसे अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे वह, वे, उसने, यह, इसने आदि। तो दोस्तों एक और याद मैं आपको बता दूं, याद करने का तरीका, पुरुषवाचक सर्वनाम में जो तीन भेद हैं और सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इससे पूछा जाता है। पहले क्या है? सबसे पहले है उत्तम पुरुष, जो खुद बोल रहा है, जैसे मैं हो गया। अब मेरे सामने जो है, जिसको मैं मेरे सामने प्रेजेंट है उसके लिए बात कर रहा हूँ, वो मध्यम हो गया। और अन्य जो नहीं है, जो दूसरे लोग सुन रहे हैं या दूसरों के लिए हम बात कर रहे हैं, वो आ गया आपका अन्य पुरुषवाचक में। तो सिंपल है। प्रश्न नंबर ग्यारह है, निश्चयवाचक सर्वनाम क्या होता है? तो निश्चयवाचक सर्वनाम जो शब्द सर्वनाम किसी व्यक्ति, वस्तु आदि की ओर निश्चय पूर्वक संकेत करते हैं वह निश्चयवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे यह, वह, वे सर्वनाम शब्द विशेष व्यक्ति का निश्चयपूर्वक बोध करा रहे हैं। अतः यह निश्चयवाचक सर्वनाम जो है, उदाहरण, यह पुस्तक सोने की है, तो इसमें यह आ गया तो यह निश्चय हो गया, बिल्कुल निश्चय। यह प्लेट कांच की है, यह थर्मस लोहे का है, यह थर्मस स्टील का है, तो यह निश्चय बिल्कुल जो होता है उसे। प्रश्न नंबर बारह है, अनिश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा होता है? तो उत्तर है अनिश्चयवाचक सर्वनाम जिन सर्वनाम शब्दों को या शब्दों के द्वारा किसी निश्चित व्यक्ति किसी निश्चित व्यक्ति वस्तु का बोध न हो वे अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे कोई और कुछ आदि शब्द, इनमें किसी विशेष व्यक्ति अथवा वस्तु का निश्चय नहीं हो पा रहा है, ऐसे शब्द निश्चयवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। उदाहरण के लिए द्वार पर कोई खड़ा है, कोई खड़ा है कौन? कपिल नाम नहीं लिया, कपिल खड़ा है, रमेश खड़ा है, कुणाल खड़ा है, प्रिंस खड़ा है या मोहन खड़ा, कोई नहीं, निश्चयवाचक नहीं है। तो कोई खड़ा है, इसमें कोई निश्चय नहीं है, तो यह निश्चयवाचक होगा। प्रश्न नंबर तेरह पर चलते हैं, संबंधवाचक सर्वनाम के बारे में बताएं। उत्तर है संबंधवाचक सर्वनाम परस्पर संबंध बताने के लिए जिन सर्वनामों का प्रयोग किया जाता है उन्हें संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे जो, वह, जिसकी, उसकी, जैसा, वैसा आदि। उदाहरण, जो सोएगा सो खोएगा, जो जागेगा सो पाएगा। यानी कि सोने का संबंध खोने से, जागने का संबंध पाने से, यानी कि संबंध जहाँ पर बनता हो तो वहाँ पर जो है हम बोलते हैं संबंधवाचक सर्वनाम। प्रश्न चौदहवा है, यानी कि फोर्टीन, प्रश्नवाचक संबंध के बारे में बताएँ। प्रश्नवाचक संबंध जो सम, नाम संज्ञा शब्दों के स्थान पर भी आते हैं और वाक्य को प्रश्नवाचक भी बनाते हैं। कहना मतलब संज्ञा के स्थान पर भी आते हैं और प्रश्न को क्या प्रश्नवाचक बना देते हैं, क्वेश्चनेबल बना देते हैं, वे प्रश्नवाचक संबंध कहलाते हैं। जैसे क्या, कौन, क्यों आदि। उदाहरण है तुम्हारे घर कौन आया है, तो कौन है, ये क्या है, एक प्रश्न बन गया है कि प्रश्नवाचक संबंध कौन। प्रश्न नंबर पंद्रह, निजवाचक सर्वनाम के बारे में बताएँ, यानी निजवाचक सम्मान क्या होता है। तो दोस्तों निजवाचक नाम जो है, सर्वनाम जो है, जहाँ स्वयं के लिए, जैसे आप, अपना अथवा अपने आप, शुद्ध का शुद्ध, शुद्ध नहीं होगा शब्द, हाँ शुद्ध शब्द ही है, शब्द का प्रयोग हो वहाँ निजवाचक सर्वनाम होता है। इसमें अपना और आप शब्द उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष के स्वयं का अपने आप का ज्ञान करा रहे शब्द हैं, उन्हें निजवाचक कहते हैं। जैसे मान लिया आपने पढ़ा है, उत्तम पुरुष स्वयं के लिए, मध्यम पुरुष जो आपके सामने की बात सुन रहा है, और अन्य पुरुष जो आपके सामने नहीं है, हम अन्य की बात कर रहे हैं। प्रश्न नंबर सोलह, पंद्रह सौ से पाँच हजार की ऊंचाई पर, यानी कि फीट की बात हो रही है यहाँ पर। जीडीपीटी में स्ट्रेंथ बी, यानी कि देखो क्वेश्चन जो पूछा जाता है इस तरह पूछे गए, मैंने देखे, आपको पहले तो पता होना चाहिए जेडीपीटी में कितने इवेंट होते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं टोटल पाँच इवेंट होते हैं। इसमें हिंदी में पूछता है और आप पांच इवेंट को आपको पता होना चाहिए कौन कौन से होते हैं, क्या क्या नाम है। जैसे आपका स्ट्रेंथ ए, स्ट्रेंथ बी, तो स्ट्रेंथ बी में जो है जिसको हिंदी में मजबूती ख भी बोलते हैं, में क्या स्टैंडर्ड है, तो स्ट्रेंथ बी जो होता है उसमें फायरमैन लिफ्ट कराया जाता है जिसकी दूरी होती है 183। ये भी याद कर लें कि फायरमैन लिफ्ट की दूरी कितनी होती है, तो दोस्तों 183 का स्टैंडर्ड होता है, यानी कि वन जो फायरमैन लिफ्ट की कराया जाता है जीडीपीटी में 183 मीटर जाना एक साइड में होता है, या उसको आधा कर लेते हैं तो हाफ में आना और जाना कराया जाता है। लेकिन फायरमैन लिफ्ट जो है आपका स्ट्रेंथ बी में का ही आपका इवेंट है। वो इसमें जो है 1500 से लेके 5000 की ऊंचाई पर जो कराया जाता है, 70 सेकंड से कम आने वाले जवान को एक्सीलेंट, इकहत्तर से 80 तक गुड माना जाता है और इक्यासी से लेकर 90 तक सेटिस्फैक्ट्री माना जाता है और इक्यानवे से लेकर सौ तक पुअर, और सौ के से ऊपर कोई ज़्यादा जाता है तो उन उसको अनसेटिस्फैक्ट्री यानी कि फेल की श्रेणी में रखा जाता है दोस्तों। तो दोस्तों एक क्वेश्चन मैं देख रहा हूँ जेडीपीटी से भी पक्का आता है, कहाँ कहने मतलब ज़रूरी नहीं आ जाए, लेकिन आप जिससे भी आ जाए आपको की तैयारी पूरी होनी चाहिए। जितना भी हो सकता है मैं आपको दे रहा हूँ। मटेरियल आपको वेबसाइट पे भी मेरे मिल जाएगा दोस्तों, आप वेबसाइट में भी आप विजिट कर सकते हैं। L D C and net exam dot com पे जाते हैं, जाएंगे आपको वीडियो में लिंक दे दिया जाएगा। दूसरा कुछ वीडियो इस पे डाल रहा हूँ, कुछ वीडियो दूसरा चैनल है एल डी सी एग्ज़ाम, क्योंकि ये तो नेट के लिए था, आप थोड़ा सा नेट की तैयारी के लिए जो वीडियो होंगे वो इस पर डालेंगे, तो आप उस पर भी देख सकते हैं। दूसरा चैनल को भी सब्सक्राइब करें दोस्तों, उसको भी जो है आपको जब तक सब्सक्राइब नहीं करेंगे जब तक वो सर्च में नहीं आएगा। तो दोस्तों आपसे सभी से निवेदन है उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, और आपको बाद में पूरा हम पूरा का पूरा सेपरेट वीडियो उस ही चैनल पर रखेंगे इस पर, क्योंकि बीच में अभी नेट का एग्जाम होगा तो इस पर नेट की वाली भी वीडियो मैं डालूंगा। प्रश्न नंबर सत्रह है, पाँच पंद्रह सौ से पाँच हज़ार फीट है दोस्तों, ये मीटर नहीं है, कि ऊंचाई पर जेडीपीटी में इंडोरेंस सहन शक्ति में क्या स्टैंडर्ड है, यानी कि पांचवें इवेंट में आपका एक इवेंट इंडोरेंस भी होता है। तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए इंडोरेंस में इंडोरेंस जो होता है उसमें सहन शक्ति में कराया क्या जाता है। तो दोस्तों इंडोरेंस जो होता है आपका, उसमें जो इवेंट है आपका 1.6 किलोमीटर की रनिंग होती है। तो उसमें जो है इंडोरेंस सहन शक्ति का स्टैंडर्ड इस प्रकार है, सात मिनट चालीस सेकंड से अगर कोई कम में आता है समय में तो उसको एक्सीलेंट माना जाता है, और सात मिनट इकतालीस सेकंड से लेकर नौ मिनट तक आता है उसको गुड माना जाता है, और नौ मिनट एक सेकंड से लेकर दस मिनट तक आता है तो उसको सेटिस्फैक्ट्री माना जाता है, और दस मिनट एक सेकंड से लेकर बारह मिनट तक पुअर, और बारह मिनट एक सेकंड से ऊपर का समय कोई लेता है वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर में तो उसको फेल यानी कि अनसेटिस्फैक्ट्री माना जाता है। तो दोस्तों प्रश्न नंबर अट्ठारह, जेडीपीटी का पूरा नाम क्या है? तो जडिंग डिस्टेंस फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट है दोस्तों, इसका आपको पता ही होगा। और एक होता है बीपीटी, तो बीपीटी का पूरा नाम क्या है? तो उसका बैटल फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट। और सैलो का पूरा नाम क्या है? सेवा और निष्ठा। दोस्तों सैलो के बारे में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो यह आपकी आज के बीस महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना बनता है, और जब आप मैं आपके के लिए वीडियो बनाता हूँ, काफ़ी मटेरियल इधर उधर से इकट्ठा करना पड़ता है, जो भी टाइम मिलता है रात को बारह बजे तक मैं आजकल आपके नेट की भी वो नहीं कर रहा हूँ तैयारी भी, मैंने कहना मतलब मैं नेट तो क्वालिफाई हो चुका हूँ दोस्तों, लेकिन फिर भी मैं पढ़ता रहता हूँ या उनके संबंध में वीडियो पहले बनाता था, लेकिन अभी आपको पूरा समय दे रहा हूँ। और वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक लाइक बनता है। साथ ही दोस्तों आप मेरे वेबसाइट पे भी सर्च कर सकते हो उसको आप वहाँ पर क्या है, आप कई लोग बोलते हैं वीडियो क्वालिटी सही नहीं है या वो, तो आपको वहाँ पर भी आपको टेक्स्ट में आप पढ़ सकते हो। लेकिन वीडियो में क्या है, आप जब वीडियो देखेंगे तो आपको वीडियो के साथ कई चीज़ें और बता दी जाती हैं, लेकिन वहाँ पर सिर्फ आप पढ़ेंगे, क्योंकि पढ़ने से किताबें तो बहुत मिल जाएंगी दोस्तों, बहुत आपको पढ़ लेंगे, लेकिन जो एक वीडियो या एक आपको जो वीडियो के थ्रू या पढ़ाने में जो आपको समझाया जाता है, चीज़ों को बताया जाता है, उसमें आपको ज़्यादा ही जो आप पढ़ लेंगे एक बार वो आपको याद रहेगा। तो इसलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो देखें, तो क्योंकि इससे ज़्यादा आपको नॉलेज होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.